चमपाई सोरेन सरकार के 125 यूनिट फ्री बीजली देने की घोशना पर बीजेपी ने बड़ा सवाल उठाया है बीजेपी के परदेश प्रवक्ता परतुल सहदेव ने चुटकी लेते हुए कहा कि हेमन सोरेन पार्ट टू सरकार की या हवा हवाई घोशना है इस यूजना का भी वही हसर होगा जो 25 रूपे परती लिटर पेट्रोल में सबसीडी का हुआ था परतुल सहदेव ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार विदाई की बेला में सिर्फ घोशडाओं की जड़ी लगा रही है उन्होंने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि सरकार दावा करती है कि 22 लाख लाभुख फायदा उठा रहे हैं लेकिन वह स्वेद पत्र जारी कर या नहीं बताती कि किन पंचायत वे किन जीनों में कितने लाभुख हैं लेकिन हमें सरकार के किसी भी वायदे पर किसी भी गोशना पर यकीन नहीं और खुद मुक्रमंत्री चमपई सोरेन जी ने कहा था ना कि ये हिमन सोरेन पार्ट टू है तो पार्ट वन में क्या हुआ था आपको याद होगा कि गरीबों के लिए 25 रुपे लीटर प्रती लीटर पेट्रोल में सबसीडी की उस सरकार ने गोशना की थी उस योजना का क्या हुआ कितने लाभुक हैं ये सबके सामने रियालिटी चेक है वो योजना पूरे तरीके से फ्लॉप हो गई अब इनकी जो योजना है फ्री बिजली की उसके लिए हमने इनसे कई बार अग्रह किया है कि आप श्वेत पत्र जारी करें बताएं कि जो 22 लाग लाभुक आप क्लेम करते हैं वो किस जिले के हैं किस पंचायत के हैं किस प्रखंड के लेकर सरकार यह ऐसा करते हैं दिख नहीं रही है तो हमारा मानना है कि ये भी एक हवा हवाई घोशना साबित होगी यह सरकार सिर्फ अपनी विदाई की वेला में घोशनाओं की जड़ी लगा रही है